स्वप्निल पाटिल जी, पंढरपुर।
राधे राधे।
गुरुदेव भगवान आपके चरणों में कोटि कोटि प्रणाम। गुरुदेव भगवान आप मेरे सपने में दो बार आए। जब सपने में मैंने आपको दंडवत प्रणाम किया तो आप हंस के बोल बोले कि देख ले अब तो तू गया। इसका महाराज जी क्या भाव है?
अब हमारी श्री जी क्या लीला करती रहती है हमें <laughs> वो करे करावे आप सब और जने बढ़ाई दे। ये खेल श्री जी का होता है। अब कहाँ गया? परम पद में गया, श्री जी के चरणों में गया, क्या उनका रहस्य है वो तो वही जाने सोई जाने जे देव जनाई। निमित्त तो वो बनाती, खेल उनका है आकर्षण करना। ये ढांचे को निमित्त बना करके सारा खेल प्रभु कर रहे हैं, श्री जी कर रहे हैं। तो जब कोई संतों को आत्मसमर्पण करता है, विनोद की भाषा में गोस्वामी तुलसीदास जी कहें, नारद सिख जे सुने नर नारी, अवसी भवन तजी होई भिखा। तू तो गया, समझ रहे ना? <laughs> माया में फंसा या भगवान की कृपा के फांस में फंसा। स्वप्न में संतों का आना, भगवान की छवि आना, भगवत धामों का एक कृपा का लक्षण है। हाँ, ऐसे है, भगवान की कृपा संतों के रूप में आकर के करती है, उसे कृपा मानिए। कोई ऐसा नहीं, संत से कभी साधुते हुए न कारज हानि, कभी अमंगल थोड़ी। संतों का दर्शन मंगल की सूचना होती है। गया कहाँ गया? जहां परम पद में जाना दुर्लभ वहां गया। अब तू तो गया। संसार के मार्ग से हटकर भगवान के चिंतन में अगर चित्त जुड़ जाए तो गृहस्थी में होता हुआ भी वो महात्मा ही है। और महात्मा वेश में रह करके भी अगर संसार में चिंतन में रहा तो उसका मतलब नहीं रहा। तो ऐसा नहीं बच्चा, गए का मतलब होता है आंतरिक वृत्ति प्रभु में लगना। हाँ, ये देखो पीछे तुम्हारे जितने बैठे सब ब्रजवासी बैठे हैं और सब नई अवस्था के बच्चे, सब दीक्षा लिए और सब गृहस्थ हैं और सब नियम से भजन करते हैं। घर में पूरा जैसे रस रीति से हम लोग भजन करते हैं, ऐसे पूरा ये सब भजन करते हैं और बिल्कुल गृहस्थ हैं, पत्नी है, पुत्र है, परिवार सब, माता पिता सब। तो अब ये संत ही हैं, एक तो ब्रजवासी और दूसरे रात दिन भजन में अपने संयम में और गृहस्थी में रह रहे हैं। तो ऐसे भी तो गृहस्थी में रहा जा सकता है। एक है शराब पीकर बेविचार करके जुआ खेल कर गंदे आचरण करके रहना, और एक है अच्छे आचरण करके समाज को सुख प्रदान करते हुए सच्चाई से भगवान का भजन करना। नहीं तो संतों का जो वचन है वो गूढ़ होता है।
तो अगर भगवान इस रूप में जाके बोले तू तो गया, तो कहाँ गया? परम पद गया। मंगल भवन भगवान के समीप तुम्हारी वृत्ति जाएगी, अमंगल साधुते हुए नकार जानी। नहीं, भक्ति भक्त भगवंत गुरु चतुर नाम बपु एक, इनके पद बंदन किए नासत विघ्न अनेक। आपने कहा ना हमने प्रणाम किया तो पद बंदन किए नासत विघ्न अनेक, सारे पाप नष्ट हो जाते हैं। भगवान की कृपा की तरफ हमारी वृत्ति बढ़ने लगती, भजन में हमारा अनुराग होने लगता है। ये संत कृपा का स्वरूप होता है। क्या हम कहीं नहीं जाते हैं, निमित्त बनाकर प्रभु कार्य करते रहते हैं। हजारों को जो आकर्षण करते हैं वो प्रभु ही तो करते हैं। नहीं, भगवान ही सब जीवों का मंगल, वही जगत गुरु है, वही सबके हृदय में बैठे हैं, वही सबका मंगल करते हैं, वही सबको ज्ञान देते हैं, वही ज्ञानदाता है। ये तो एक निमित्त मात्र ढांचा आप देख रहे हो, पांच भौतिक, पांच भौतिक ढांचा को संबोधन करके कहा जाता है संत, गुरुदेव, बाबा जो भी कहे, लेकिन ये सब कुछ नहीं। ये चार दिन की है चांदनी, इसके बाद ये नष्ट हो जाएगा। लेकिन जो अंदर तत्व है वो पहले भी था, अब भी है और आगे भी रहेगा। वही सबका मंगल करता है। ढांचा थोड़ी, ये ढांचा तो साउंड है, साउंड बोल रहा है तो हमारी दृष्टि केवल ढांचे तक है, इसके अंदर जो बैठा है वो था, वो है, वो रहेगा, उसके सिवा और कोई है नहीं। वही कृपालु विविध रूपों में कृपा करता रहता है। जी
सं, संजय जी मध्य प्रदेश से।
राधे राधे।
राधा वल्लभ श्री हरिवंश महाराज जी, आपके चरणों में कोटि कोटि नमन। महाराज जी, मैं पहले मांस आदि का सेवन किया करता था, पर एक वर्ष से आपके से जुड़ने के पश्चात मैंने इन सभी चीजों का त्याग कर दिया और आपकी आज्ञा से radha naam jap करने का प्रयास कर रहा हूँ। परंतु महाराज जी, आपने एक बार एकांतिक में कहा था जिस रसोई में मांस बनाया गया हो प्रभु उनकी भक्ति स्वीकार नहीं करते। तो महाराज जी, पहले हमारी रसोई में मांस बनाया गया था, पर एक वर्ष से रसोई बिल्कुल स्वच्छ है, क्या अभी भी हमारी भक्ति स्वीकार नहीं की जाएगी?
नहीं, हमने एक अभी पीछे एकांतिक में एक भाई ने पूछा था कि मैं रेस्टोरेंट चलाता हूँ और आपके उपदेश से मैंने सब परिवर्तन कर दिया, अब उस रसोई को कैसे शुद्ध करूं? नहीं तो हमने कहा वो पात्र पहले बिल्कुल हटा दो, वो जिनमें रसोई में मांस रांधा गया उन पात्रों को हटा दो, रसोई को गंगा जल यमुना जल से ऐसे पवित्र कर लो और नवीन पात्र रख लो, हो गया। समझ रहे? वो पात्र तो नहीं होंगे ना कि वही पात्र है, तो फिर फायदा क्या हुआ?
तो वही है।
जिस बोतल में शराब भरी गई उसमें गंगा जल भर के रखने से पवित्रता नहीं होती। ऐसे उन पात्रों को फेंक दो, हटा दो। इतने गरीब तो नहीं हो कि पात्र है, उन पात्रों को हटा दीजिए और रसोई को पावन कर दीजिए।
जी जी।
कैसे उन पात्रों में तुम खा रहे हो हमारी बात मान करके भी? तो सुना था उसी दिन हटा देना था। कोई सोने चांदी के पात्र तो होते नहीं, आजकल तो स्टील के होते। पहले पुराने समय में कांसे के होते थे घरों में, स्टील का प्रवेश ही नहीं था।
स्टील के पात्रों को बड़ा निंदनीय माना जाता था। अल्मोनियम, स्टील आदि इनका प्रवेश ही नहीं था पहले घरों में। वो कांसे के कलसा और कांसे के कटोरा और कांसे की थालियां, वो थोड़ा महंगी होती है अब, अब तो स्टील की रहती हैं। हजार दो हजार में ढेर सारे बर्तन आ जाते हैं, हटा के फेंक दो, नए बर्तन ले आओ उनको। भाई जिन पात्रों को आप जाते ही कर लेना, नए पात्र खरीद लो, उन पात्रों को हटा के हटा दो उनको।
जी जी।
तो वो रसोई में गंगा जल यमुना जल द्वारा पवित्र कर लो फिर ऐसे। अब पात्र वही रखे हैं तो फिर फिर अपवित्र हो जाएगा, फिर नहीं माना जाएगा। मतलब अभी आपने छोड़ दिया लेकिन एक वर्ष तक अभी उन पात्रों में खा रहे हो तो कैसे बात बने? पात्र तो वही है, उसको बदल दो, पात्र बदलो, तब हृदय का परिवर्तन होगा। हृदय का मार्जन हो रहा है नाम से, बाहर से पवित्र भोजन जा रहा है तो नाम प्रकाशित होने लगेगा। अभी उसको पहले गंदी जो पात्र हैं, गंदी वृत्ति, उनको छोड़ दो। अंदर से गंदी वृत्ति छोड़े, बाहर से गंदा आहार संग छोड़ दे, अभी सब सही होने लगेगा। और धन्यवाद है कि आप अच्छा सुधार कर रहे हैं, अब उसको सुधार कर लो। कितने पात्र होंगे? हजार दो हजार के होंगे? नहीं,
जो भी हैं हटाने।
नहीं, सोने चांदी के तो होते नहीं है जिनमें भोजन रांधा जाता है, सोने चांदी के तो होते नहीं कि भाई लाखों करोड़ों का हिसाब है तो कैसे प... और फिर धर्म की बात आए तो लाखों करोड़ों को भी इधर से उधर कर दे, उसमें कोई बात थोड़ी। हटा दो, पैसा है ना, क्या होगा, एक बटलोई होगी, एक कुकर होगा, थाली होगी, कटोरा होगा, तो हजार दो हजार में सब आ जाएंगे। क्या होता है, उनको हटा दीजिए।
राधा चरण दास जी, बिहार से।
श्री हरिवंश महाराज।
श्री हरिवंश गुरुदेव, आपके चरणों में दंडवत प्रणाम। हे मेरे प्राण प्यारे गुरुदेव, आपने सत्संग में कई बार बताया कि गुरुदेव अभेद्य अविनाशी सच्चिदानंद तत्व है और हर जगह और हर क्षण गुरुदेव है। ये बात जानते हुए भी मैं हमेशा सोचता रहता हूँ कि जब आपका अनंत महिमाशाली शरीर नहीं रहेगा तब मुझ अधम जीव का क्या होगा। ये बात सोचकर ही हर पल मुझे चिंता बनी रहती है, मुझे अंदर से भय लगता है।
ऐसी अधिक प्रीति मन भा संदेह, ऐसा होता है, ऐसा आपको ही नहीं होता, सबको होता है। जिसको जिससे अधिक प्रियता होती है उसके वियोग को ना सहने की मतलब हृदय में सामर्थ्य ऐसे नहीं होती, वो नहीं सह सकता। वो चाहे जितना ज्ञान की बातें की जाए, जैसे गुरु से प्रेम है, गुरुदेव भगवान सामने जो बैठ करके हमें सुख मिल रहा है, वो तत्व रूप से थोड़ी हमको उपदेश देंगे, हमें डांटेंगे आके, तत्व रूप से थोड़ी डांटेंगे, तो सामने बैठ कर भाई तत्व तो अब भी है और तत्व पहले भी था और तत्व बाद में भी रहेगा, लेकिन अगर शरीर है तभी तो हम आप हमें देख पा रहे हो, तभी तो संभाषण हो रहा है, तभी ये आज के बाद ऐसा नहीं, तत्व थोड़ी बोलेगा, ये तो शरीर से बोलेगा, तभी तो शरीर का आश्रय लेकर ही बोलेगा, नहीं तो तत्व की वाणी समझने के लिए वो तत्व स्वरूप में स्थित होना पड़े। जैसे इस समय यहाँ शब्द हैं छाए हुए हैं, अब अभी ट्रांजिस्टर लाओ और उसको लगाओ, तो यहीं से पकड़ कर वो आपको सुनाई लेगा। आप ट्रांजिस्टर लखनऊ लगाओ तो यहीं से वाणी पकड़ लेगा और सुना देगा। वायु में वाणी समाई हुई है, लेकिन हम पकड़ थोड़ी पाएँगे, ट्रांजिस्टर पकड़। ऐसे ही तत्व की वाणी समझने के लिए तत्ववेत्ता चाहिए, लेकिन वही तत्ववेत्ता गुरु कृपा करके जब रूप धारण करता है तब हम उस वाणी को समझ पाते, तब महिमा को समझ पाते। तो हम, हमारी बात तो बनी रूप से ना, तो हमारी आसक्ति रूप में हो जाती है गुरु के, और ये होना ही चाहिए। तो जब हमारी आसक्ति रूप में हो जाती है तो संसार की आसक्ति का नाश कराने के लिए भगवान कपिल देव जी ने कहा, जो आसक्ति संसार में हो जाती वो बंधन का कारण, वही जब किसी संत महात्मा से हो जाती है तो वही मोक्ष का कारण बन जाती है। तो संतों से या गुरुजनों से प्रीति होने पर फिर ये ज्ञान नहीं वहां काम करता कि ये तत्व रूप से हमको संभालते रहेंगे। यही प्रार्थना होती है कि भगवान कृपा करके गुरु रूप से आप मिले हो, तो जब तक हमारा जीवन है तब तक मैं आपको ऐसे ही देखता रहूं और आपके ऐसे ही शासन में रहूं और आपके दुलार से ही भगवान के भजन में लगा रहूं। आप हैं तो भजन है, और आप गए तो पता नहीं मन कहाँ ले जाएगा। ऐसा हम सबको भी होता है ना, अपने गुरुजनों के प्रति ये रहता है कि ये चिरजीवी रहे, जब तक ये अधम इनके अनुशासन में तभी तक मंगल है, और जब कोई शासन करने वाला नहीं हुआ तो पता नहीं मन कहाँ हमें रौंद दे। तो ये तो आकांक्षा रहती ही है, ये कोई निंदनीय या निषेध नहीं, ये तो बहुत अच्छी बात है। पर समझना होगा कि रहना नहीं देश बिराना है, <laughs> यहाँ से जाला है, आज नहीं तो कल। जो पहले से तैयार न थे पछता पछता कर चले गए, हम तुम सबको जाना है, जाने की तैयारी कर लो। रहे न रावण सम अभिमानी, हिरणा कश्यप सम वरदानी, खान विभव की खान जगत में कुछ दिन के मेहमान, भजले श्री भगवान जगत में कुछ दिन। चलना तो है यार, आज नहीं तो कल जाना तो पड़ेगा। ये सरकारी है यार, ट्रांसफर होगा, ये बंगला भी नहीं रहेगा, ये व्यवस्था नहीं रहेगी, ये तो जाना पड़ेगा। इसको सत्य को स्वीकार कर ले, तो इसीलिए अभी लाभ ले लो फटाफट जितना लाभ लेना है, नहीं तो फिर जब उनका, तो अब इसको तो जाना ही है। अच्छा, किसी के जैसे स्वस्थ शरीर है तो आशा है कि चलो चालीस पचास वर्ष और जी जाएगा, यहाँ तो किडनी फेल है, इतने दिन डायलिसिस से शरीर चल रहा है, पर वो हम वहां है ही नहीं। एक बजे रात्रि से है ये दिनचर्या चल रही है एक बजे रात्रि से, और सवा दस बजे तक चलती रहेगी। हमारे पास समय नहीं सोचने का कि मैं बीमार हूं, मुझे पास समय नहीं <laughs> नहीं हमारे पास समय नहीं सोचने का कि मैं बीमार हूं, वो समय ले। हाँ, ये बड़ी कृपा ठाकुर जी की।
आप जैसे एक सप्ताह से बोल रहे हैं तो हम इतना घबरा रहे थे कि आप बोल रहे हैं कि छोड़ देंगे शरीर, जैसे बोलने से लगता है कि आप बोल रहे हैं कि आप इस शरीर से आप मोह मत कीजिए।
नहीं, हाँ नहीं बच्चा, इसका क्या, अच्छा देखो, जैसे मकान की नींव हिल गई हो तो वो कभी भी गिर सकता है ना बच्चा, किडनी फेल है।
लेकिन अंदर से पूरा ये हो जाता है जब से सुने आप।
अब आपका नहीं, बहुत लोग हैं, बहुत ऐसे प्रेमी जन हैं, बहुत ऐसे भावुक जन हैं कि अब इस
के रहते हुए कम से कम हम तो उसका लाभ उठा ले, इसलिए हम रह नहीं सके, आए अभी महाराष्ट्र में जॉब करते हैं, में बिहार से है।
हाँ भले आ गए, कल का पता थोड़ी है कि अब तुम बैठेंगे कि नहीं बैठेंगे।
एक साल और भी खत्म हो गया जिंदगी का, आज जन्मदिन है मेरा, तो प्रभु जी मुझे तार दीजिए इस जीवन और नहीं व्यर्थ करना।
<laughs> नाम जप करो।
कर रहे हैं जब से बहुत सुने आप।
हाँ बस हाँ नाम जप करो।
प्रेम निधि जी, श्री हरिवंश महाराज जी, आपके चरणों में कोटि कोटि प्रणाम। महाराज जी, कल के सत्संग में आपके श्रीमुख से सुना था कि महापुरुषों का आश्रय लेने से एक उमगन सी आती है, उस उमगन को तपस्या के द्वारा संभाला जा सकता है, नहीं तो गिरा देगी। तो इसका मतलब समझ में नहीं आया महाराज जी, कृपा करके समझाने का।
जैसे हम किसी संत महात्मा के समीप हैं या किसी महापुरुष की सेवा में हैं या किसी महापुरुष के आदेश से साधन में लगे हैं, तो हमारे अंदर एक आनंद की उमगन होती है। उस आनंद की उमगन को यदि उदासीनता और जितेंद्रियता के द्वारा न रोका जाए तो वही उमगन उसे भ्रष्ट कर देगी, उसे कहीं न कहीं कहीं न कहीं फंसा देगी। इसीलिए जैसे जैसे आनंद और महापुरुषों की कृपा बढ़े, वैसे वैसे इंद्रियों का संयम, अंतर्मुख होना और उदासीन रहना। परम प्रिय खिन्न गिरा अर्थ जल बीच सम, कहियत भिन्न न भिन्न, बंदो सीता ram पद जिन्हें परम प्रिय खिन्न। खिन्न उदासीन रहेगा, बाहर से शांत उदासीन, अंदर आनंद की उमगन। अब वो आनंद की उमगन का जो स्वरूप है उसे तपस्या जितेंद्रियता के द्वारा रोका जाता है। नहीं तो जहां आनंद की उमगन आई तो फिर शरीराकर्षण, काम, भोग वासना, नाना प्रकार की वृत्ति, इनमें फंस जाता है। ये फंसाव है। जैसे खेती की मेड़ को मजबूत कर दे तो पानी उसके अंदर रुका रहेगा। अगर बिल है, चूहे ने कर दिया या मेड़ टूट गई तो उसका प्रवाह निकल जाएगा। ऐसे आनंद की उमगन को रोकना है, इंद्रियों को अंतर्मुख करके और उदासीन होकर। अगर वो खुला रह गई तो इंद्रियों के द्वार से वो नष्ट हो जाएगी। वो फिर देखा गया है, बहुत बड़े महापुरुषों के समीप रहकर कोई लाभ ना ले पाना और पतित हो जाना। तो ऐसा क्यों हुआ? बोले आनंद की उमगन को वो संयम के द्वारा संभाल नहीं पाए, भ्रष्ट हो गए। ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि वो महापुरुषों की आंतरिक संपत्ति पर नहीं, वो बाहरी प्रभाव पर लाभान्वित होना चाहे, इसलिए ऐसा हुआ। नहीं, संत का कृपा पात्र, महापुरुषों का कृपा पात्र अपनी अंतर्मुखता में आता है। बाहर से इंद्रियों को अंतर्मुख ला करके तप, तप माने जो अंदर काम, क्रोध, लोभ, मोह का ताप है उसको सह रहा है। जो सह गया वही महापुरुष हो गया, जो टूट गया वही विषयी हो गया। तो ये बात समझना है। भजन की उमगन महापुरुषों के आनंद की उमगन उसको संभालना होता है। जैसे छो, छोटा आदमी उसको एक करोड़ रुपया मिल जाए तो फूला फूला घूमेगा, अब वो कोई गलती करेगा, वो कोई गलती करेगा, कोई अपराध करेगा, उसको एक करोड़ का जो नशा है उससे अपराध करवा देगा, वो उससे गलती करवा देगा। और अगर वो गंभीरता से रहे, चुपचाप शांति से उसे हजम कर जाए तो सुरक्षित रखा रहेगा। ऐसे ही भजन का भी उन्माद होता है। साप देने में, वरदान देने में, किसी का अनिष्ट करने में, किसी का प्रभाव दिखाने में, तो ये कई तरह से, अगर इस तरह से नहीं तो फिर आकर्षण माया करेगी। किसी शरीर में फंस जाना, किसी भोग में फंस जाना, किसी प्रणाम नमस्कार में फंस जाना, बहुत से फंसाव हैं। तो इसलिए उदासीन, गंभीर, शांत वृत्ति से रहना, अपने अंदर के भावों को छुपाना, आए हुए अंदर के वेगों को सहना, काम का वेग, क्रोध का वेग, वाणी का वेग, उदर का वेग, जनेन्द्रिक, विविध प्रकार के वेगों को शांत भाव से, वो आनंद परमात्मा आनंद की तरफ ले जाएगा। किसका प्रश्न था? हाँ, आप समझ पा रहे हैं? हाँ, जैसे जैसे भजन बढ़े, आनंद बढ़े, वैसे वैसे उदासीन, थोड़ा भी बाहर किसी भी तरह से बहिर्मुख होकर व्यवहार ना करे। अगर व्यवहार करना है तो भागवतिक भाव से व्यवहार करे, नहीं तो जैसे होता है कि खूब भजन हुआ चार घंटे पांच घंटे, अब थोड़ा मन को हम छूट दे देते हैं, जहां छूट दिया वैसी जगह फंसा देगा, अगले दिन भजन भी नहीं हो पाएगा और जो भजन हुआ उसका आनंद भी क्षीण हो जाए। जैसे जैसे भजन बढ़े, महापुरुषों की कृपा बढ़े, वैसे वैसे ऊपर से खिन्न और उदासीन, कि आदमी एक बार देख के दोबारा देखना ना चाहे कि यार कितना ये हर समय दुखी सा बना रहता है, ऐसा होना चाहिए। बिल्कुल शांत गंभीर। नारायण हरि भजन में पांचों नुसवात, विषय भोग, निद्रा, हंसी, जगत प्रीति, बहु बात। ये समझ पा रहे हैं आप? उस आनंद की उमगन को संभालने के लिए ये पांच बात अच्छी नहीं लगती। विषय भोग, निद्रा, हंसी, जगत प्रीति, बहु बात। जगत का व्यवहार बढ़ाना, बहुत सी बातें करना, खूब अच्छे अच्छे पदार्थ खाना, खूब सोना, हंसी मजाक करना, ये सब अच्छा नहीं लगता। वो गंभीर अल्पाहार करने वाला, धर्मपूर्वक आचरण करने वाला, जैसा व्यवहार जिसके साथ उचित व्यवहार पर उदासीन, तो वो अपने आप को बचा ले जाएगा। प्राय ऐसी चतुरता नहीं होती। तो सत्संग तो इसी बात का होता है ना कि भजन कैसे करना है, उसको करके कैसे बचाना है, बचा के कैसे उसे पचाना है, और भजन पच गया तो सिद्ध पुरुष हो गया। तो इसीलिए सावधानियां वर्णन की जाती हैं।
मयूख उपाध्याय जी नागपुर से।
लो श्री हरि।
गुरुदेव राधे राधे। महाराज जी, मेरा काम, वासना, क्रोध, लोभ, दुख और चिंता मैं आपको समर्पित कर देता हूं तो वो नाश हो जाते हैं। क्या ये करना उचित है कि मैं या मैं पाप कर रहा हूं?
नहीं, अच्छा है, इष्ट और गुरु के हवाले कर दे, पर वो समर्पित स्थायी नहीं है ना।
स्थायी तो तभी समर्पित होगा जब अहम समर्पित हो जाए, और अहम समर्पित होने के लिए खूब राधा नाम जपना पड़ेगा, ठीक है? गंदी बातें छोड़ना पड़ेगा, गंदे दृश्य देखना छोड़ना होगा, गंदे मित्रों का संग छोड़ना होगा, तभी अहम समर्पित होगा, तो स्थायी खत्म हो जाएगा। स्थायी निर्विकारता तभी आती है जब अहम का समर्पण हो जाता है, गुरु के चरणों में, संतों के चरणों में, भगवान के चरणों में जब अहंकार जो देहाभिमान है वो समर्पित हो जाता है, तो इसी देहाभिमान रूपी महल में सारे विकार रहते हैं, तो वो निर्विकार हो जाता है। तो नाम जप करो, मोबाइल से गंदी बातें मत देखो, गंदे मित्रों का संग मत करो, कोई नशा मत करो, विचार अच्छे रखो, अभी ठीक हो जाएगा। हाँ, आनंद का अनुभव। और ये कोई पाप नहीं, इष्ट और गुरु इन्हीं को तो हमारा जीवन समर्पित होता है। हाँ, इसमें ऐसा कभी नहीं सोचना है कि हम आपको समर्पित करते हैं गंदी बातें तो कोई पाप थोड़ी, बहुत अच्छी बात है बता। देखो, गंदी बात के समय आप हमारा स्मरण करें तो उसमें बाधा पड़ जाएगी, फिर गंदी बात आपको फंसा नहीं पाएगी, तो अच्छा हुआ ना। हाँ, तो इसमें कोई बुरी बात नहीं है। जी
चंद्रशेखर जी महाराष्ट्र से।
राधे राधे गुरुदेव।
जी।
गुरुदेव साष्टांग दंडवत प्रणाम। गुरुदेव आपके बताए हुए मार्ग पर चलने का चेष्टा कर रहा हूँ। गुरुदेव मेरा एक प्रश्न है, साधन करने में आसन का महत्व क्या है? आसन में दीर्घ काल रहने का अभ्यास कैसे?
हाँ, इससे क्या होता है कि प्राणवायु का संशोधन हो जाता है बिना प्राणायाम के भी। जैसे हम पद्मासन लगाएं और हम कम से कम 48 मिनट बिना हिले डुले, दो घड़ी 48 मिनट, एक घड़ी 24 मिनट की होती है, तो 48 मिनट ऐसे। अब पीड़ा शुरू होगी हर अंग में, पहले जांघों में पीड़ा होगी, भयंकर पीड़ा होती है। जो नया नया अभ्यास करते हैं उनको बहुत पीड़ा होती है, ऐसा लगता है टूट रहे हैं। तो उस समय जब आप शांत भाव से सहोगे तो आपके पाप नष्ट होंगे, पहली बात। दूसरी बात, आपके शरीर की जो बिगड़ी हुई वायु है, जैसे किसी के घुटने में कैसे ऐसे नहीं पीड़ा पहुंचाती, वो वायु शरीर की नष्ट हो जाएगी, बहुत हल्का शरीर आपका होगा और प्राण आपके सूक्ष्म होने लगेंगे। प्राण सूक्ष्म होना, मन का एकाग्र होना और brahmacharya, ये तीनों का तार है एक, तीनों का कनेक्शन है एक। brahmacharya ठीक, प्राण सूक्ष्म, मन एकाग्र, मन एकाग्र, प्राण सूक्ष्म, brahmacharya सही। इन तीनों में एक भी बिगड़ जाए तो सब साधना नष्ट हो जाती है। brahmacharya बिगड़ जाए या मन चंचल हो जाए या प्राण स्थूल हो जाए, जो बहुत खाना और खूब शरीर में चर्बी बढ़ती तो प्राण स्थूल हो जाते हैं, उसमें आत्मबल नहीं होता, धीरे धीरे शरीर बल भी क्षीण हो जाता है। तो जैसे आप आसनों पे बैठेंगे तो आपकी चर्बी नष्ट हो जाएगी, आपकी जो वायु विकार है वो नष्ट हो जाएगा, आपके प्राण सूक्ष्म होने लगेंगे और हमारी एकाग्रता सिद्ध होती है। अड़तालीस मिनट शांत है। ये तो अभ्यास छह छह घंटे, छह छह घंटे एक एक आसन, सिद्धासन या शांत।
लगभग सवा घंटा पार होने के बाद फिर कितनी भी देर बैठे रहो, शून्य हो जाता है पूरा। शांत, मंत्र जो चल रहा है बस उसी में स्थिति। मन एकाग्र, प्राण सूक्ष्म, शरीर निश्चल, brahmacharya, पर बिना brahmacharya के इन आसनों पर न बैठे, नहीं तो परेशानी हो जाएगी।
हाँ, गुरुदेव प्रयास कर रहा हूँ आपकी कृपा से brahmacharya रहने का।
हाँ।
और पचास मिनट के बाद क्या होता है गुरुदेव? बैठ पाता हूँ फिर आ, पूरा शरीर आ, पूरा मन शरीर में ही लग जाता है। नाम में नहीं लगता फिर।
नहीं है नहीं है, अभ्यास बढ़ाइए। जैसे हम नाम मंत्र जप रहे ना, पीड़ा हो रही शरीर की, तो उस समय आप विचार कीजिए कि मैं शरीर नहीं हूं, ये शरीर हमारा कपड़ा है, हमारी तन्मयता है इसमें, इसलिए दर्द हो रहा है। शांत सह जाओ, शांत शांत एकदम, बार बार मन को और मंत्र में लगाओ, तभी तो भगवदाकार वृत्ति आ जाती है। अब क्षण क्षण में शरीर हिल रहा है, डुल रहा है, क्षण क्षण में चंचलता मन की, तो कहाँ मंत्राकार वृत्ति हो पाती है। तो बिना brahmacharya के फिर इन आसनों का अभ्यास कोई ना करे, नहीं तो परेशान हो जाएगा, फिर शरीर काम लायक नहीं रहेगा। brahmacharya है तो इन आसनों पे बैठे, नहीं सुखासन में बैठे। इसीलिए गृहस्थ धर्म में ज्यादा आसनों का उपदेश नहीं दिया जाता, क्योंकि गृहस्थी में है। जैसे ऐसे ये सुखासन है, जैसे ऐसे नहीं पलथी मार के बैठना, इसे सुखासन कहते हैं, इसमें बैठा जा। लेकिन सिद्धासन और पद्मासन, इनके लिए पहली बात सुन लो, brahmacharya की आवश्यकता। अगर brahmacharya नहीं तो फिर ये खेल खतरनाक हो जाएगा, फिर शरीर के लिए हानिकारक होगा। और जो सिद्धासन और पद्मासनों का अभ्यास करते हैं वो फिर ऊर्ध्वरेता ब्रह्मचारी हो जाते हैं। और सिद्ध आसन होने लगे तो सुषुम्ना नाड़ी खुल जाती है और फिर उनका brahmacharya ऊर्ध्वरेता हो जाता है। अधोगामी brahmacharya नहीं होगा उनका, वो फिर दिव्य महापुरुषों में उनकी गणना होने लगती है। पर गृहस्थी में थोड़ा उचित है, थोड़ा ऐसे सुखासन आदमी बैठ लेना, लेकिन घंटे दो घंटे चार घंटे पद्मासन आदि का अभ्यास करने के लिए brahmacharya की आवश्यकता है। और ये बहुत उपयोगी है, साधन में बहुत उपयोगी है। आसनों में तो बैठना ही चाहिए। तो ना अन्य आसन ले सके तो जैसे तीस चालीस मिनट जो है वो अगर हम सुखासन में बिना हिले डुले बैठने का अभ्यास करें तो भी हो जाएगा, पलथी मार के आराम से, नहीं अगर ऐसा ना हो तो फिर सोफा में भी बैठ के हो सकता है, कुर्सी में भी बैठ के हो सकता है। पर उसमें है कि फिर अचंचल स्थिति लावे, जैसे एक बार बैठ गए आराम मुद्रा में बैठ गए, अब सामने हम बार बार मंत्र लिख रहे हैं बस।
अब बैठे ही रहे। अब अगर पीड़ा भी हो रही तो थोड़ा बैठे रहे, आराम मुद्रा में बैठे रहे। तीस चालीस मिनट का अभ्यास धीरे धीरे करे तो, और जहां मन विचलित होने लगे तो आसन हटा दे, हमको भजन से मतलब है, फिर दूसरा आसन कर ले, पैर फैला ले, जैसे बोले वैसे, भजन नहीं छूटना चाहिए। एक क्षमता है सहन करने का अभ्यास की, तो जैसे अब ज्यादा कष्ट होने लगा तो कष्ट में मन लगने लगा, आप जैसे कहते हो, फिर हटा दे। हाँ, फिर एक एक मिनट बढ़ाया जाता है, एक हफ्ते दस दिन महीना भर अभ्यास किया तीस मिनट, फिर एक मिनट बढ़ा दिया, फिर धीरे से दस पांच दिन में एक मिनट बढ़ा दिया, ऐसे किया जाता है। ये इकट्ठे नहीं कि आज तीस कल चालीस परसों पचास मिनट फिर एकदम छोड़ दिया, बीमार हो जाओगे, फिर वायु बिगड़ जाएगी शरीर की, इसलिए बहुत सावधानी से रहे।
श्री जी की कृपा से पति पत्नी brahmacharya रहने का प्रयास कर रहे हैं।
हाँ ठीक है।
हाँ, तो फिर ये मंत्र जप जो है गुरुदेव आसन में ज्यादा अच्छे तरह से संभव हो पाता है।
केवल आसन में ही ना रखे, चलते फिरते भी रखे, क्योंकि अगर आसन में ही रखोगे, आसन से खड़े हो गए फिर साधना नहीं तो उस समय मृत्यु हो जाए तो हमें मृत्यु की तैयारी करनी है। बात समझो, हमें साधन आसन का नहीं करना, हमें साधन चिंतन का करना है। कुछ देर आसन में, कुछ देर टहल करके, भोजन के समय, शौच के समय, स्नान के समय, हर समय हमको भगवत चिंतन में रहना है। कभी भी प्राण निकल जाए, हमारी तैयारी है जीवन मुक्त होने की, आसन सिद्ध करने की नहीं। इसका अगर हम आसनों में ही केवल रखेंगे तो चालीस मिनट आसन कर लिया, इसके बाद हमारा मन फालतू में फिर चिंतन करेगा संसारिक। तो इसलिए हमको हर समय तैयार रहना है। ठाड़े बैठे परे उताना, कबीर कहाँ हम रहे ठिकाना। ठिकाना आराध्य देव, चाहे हम खड़े हैं या बैठे हैं, हम हर समय अपने आराध्य देव में स्थित है, ऐसा ध्यान रखो।
शिक्षा जी नागपुर से,
राधे राधे।
गुरु चरणों में कोटि कोटि प्रणाम। महाराज जी, गृहस्थ में रहते हुए बिना विवाह किए जब तक माता पिता हैं उनकी सेवा तथा बाद में घर में रहकर भजन करके भगवत प्राप्ति कर सकते हैं या निवृत्ति मार्ग अपनाना पड़ेगा?
नहीं नहीं, निवृत्ति मार्ग में कहीं जाने की जरूरत नहीं, घर में भजन करो। निवृत्ति का मतलब होता है अंदर की वृत्ति हटाकर भगवान में लगाना। अच्छा, कहीं ना कहीं सत्संग सुन रहे हैं, कहीं ना कहीं शास्त्र स्वाध्याय कर रहे हैं, किसी न किसी महापुरुष को आदर्श मान रहे हैं, तो हमारा सब ठीक है। स्त्री शरीर है, घर में रहो, घर में पवित्रता से जीवन निर्वाह करो। और धन्यवाद है कि आप संसार के राग में नहीं फंसना चाहते, पर ये ध्यान देख दीजिए कि अगर संसार में आप ब्याह नहीं करते तो आपका brahmacharya अखंड होना चाहिए। मतलब ढोल में पोल वाला खेल ना खेले। अगर अपने अंदर पुरुष के प्रति आकर्षण हो तो बढ़िया धर्मपूर्वक ब्याह करे और खूब नाम जप करे और गृहस्थी में चले। और जब ये है कि हमें ब्याह नहीं करना तो इसका मतलब आजीवन हमको फिर संयम से रहना। फिर ये ना हो कि जैसे आजकल गंदी बातें होती ना कि ब्याह से कोई मतलब नहीं, आज मनोरंजन का समाज बनता जा रहा है, फिर ऐसे मतलब बहुत हानि हो जाती है। ये ऐसा नहीं होना चाहिए। किसका प्रश्न है? हाँ, तो मनोरंजन का नाश हो तो फिर विरक्ति अंदर की, मनोरंजन हो तो फिर कोई बात नहीं। अगर आपको ब्याह नहीं करना है तो आजीवन brahmacharya रहिए, जब तक परिवार के सदस्य उनके बीच में, और जब नहीं हो रहे तो उसी घर में एकांत सेवन करते हुए भजन करते रहिए। बाहर अब भटकने का समय नहीं रह गया, कहीं जाने आने का समय नहीं रह गया है। नाम जप करो, एकांत सेवन करो, परिवार की सुरक्षा में रहो, ऐसा समय है। और हमें लगता है कि अगर जरा भी संसार के प्रति राग हो तो गृहस्थी में जरूर जाना चाहिए। गंदी बात करने से अच्छा धर्म पूर्वक गृहस्थ सेवन करे जो भगवान ने मर्यादा बनाई है। देख लो आप बच्चा, सबके चरणों में दंडवत, खूब नाम जप करो, अच्छे आचरण करो, चिंता मत करो, हम सब भगवान के अंश हैं और हम जहाँ फंसे हैं वो भगवान की माया है, कोई और नहीं है। जिस समय हम भगवान को पुकारेंगे वो अपनी माया से मुझे मुक्त कर देंगे। मुझे डरने की जरूरत नहीं, बस ये कि गंदी बातों से बचने की जरूरत है जो हमारे हृदय को मलिन कर रही है। ये वर्तमान में गंदे नशा, गंदे आचरण, गंदी बातों से बचा जाए। ये नए नए बच्चे गंदी बातें मोबाइलों में जैसे देखते हैं तो और गंदगी बढ़ती है। इसलिए गंदी बातों के देखने से बचो, गंदी बातों के सुनने से बचो, गंदे विचारों से बचो, गंदी क्रियाओं से बचो। बस इसी का नाम माया है। इनसे बच गए तो भगवान इतने करुणामय है कि भगवान की प्राप्ति होना दुर्लभ नहीं। इससे बचाने के लिए यही साधु समागम है। खूब नाम जप करो, स्वस्थ रहो और इस जीवन का लाभ लो। सब लोग लाभ लो। जितना नाम जप कर लोगे तुम्हारे लोक परलोक में वही काम आएगा। हमारी बात मान लेना। यहाँ का बैंक बैलेंस काम नहीं आएगा, यहाँ का दोस्त काम नहीं आएगा, यहाँ की जमींदारी काम नहीं आएगी। और एक बार ram बोला, एक बार राधा बोला, एक बार हरि बोला, ये तुम्हारे काम आ जाएगा। लोक परलोक सब जगह तुम्हारा मंगल करेगा। नाम जप करो, सुखी रहो, आनंद पूर्वक। ये मनुष्य जन्म मिला है, अब हम नीचे न गिरने पावे, बहुत ऊंचाई पर आ गए, अब हम सुअर कुत्ता न बने। कम से कम हमें जन्म मिले तो फिर हरि के चरणों का आश्रय लेकर मनुष्य जन्म मिले और खूब बढ़िया आचरण करके राष्ट्र सेवा, समाज सेवा और नाम जप करके भगवान को प्राप्त हो। अब इससे नीचे न गिरे, अब हम कहीं नाली के कीड़ा न बने, अब हम भूत प्रेत न बने, ऐसे आचरण हमारे ना हो। तो खूब नाम जप कर।
आपका स्वास्थ्य ठीक है?
स्वास्थ्य यार इतने लोगों में तुम ही तो जो पूछ लिए, बढ़िया है, डायलिसिस होता रहता है, आज डायलिसिस होगा। देखो आज कुछ सूजन आ गई होगी चेहरे पे, आ गई ना, क्योंकि दो दिन हो गए, शनिवार रविवार, हफ्ते में तीन बार होता है, तो ये जो दो दिन होते हैं फिर इसमें भारी हो जाता है। अब जैसे इस समय है ना, तो बस यही लग रहा है कितनी जल्दी जाऊं और डायलिसिस हो, क्योंकि पूरे शरीर में पीड़ा और सब सूजन आ गई ना, इधर आ गई होगी सूजन दूर से, हाँ अब पर श्री जी की कृपा है तो चल रहा है, नहीं तो बैठने लायक थोड़ी शरीर है। अब जैसे बैठे तो आग जैसा दर्द होता है किडनी में, क्योंकि उसमें तभी तो डॉक्टर कहते हैं आराम से मुद्रा में रहो, और यहाँ रात्रि के एक बजे से चल रहा है आराम नाम के साथ। किडनी भी परेशान है कि गलत जगह हम फेल हो गई है। <laughs> क्योंकि उसके फेल होने में जो उसको आराम चाहिए वो थोड़ी मिलती है। हमारे जब तक श्वास है और हिम्मत है तब तक कदम आगे बढ़ते रहेंगे। हाँ, जब ऐसा ही हो जाए कि हिम्मत ही नहीं रही तो बात अलग है। तो बड़ी कृपा है ए छोटे भगत, बड़ी कृपा है श्री जी की। लाओ एक माला इसे पहला। हाँ भाई, इतना छोटा हो के स्वास्थ्य के विषय में पूछ रहा है भाई।
पिछले एक डेढ़ साल से महाराज जी चौरासी चौरासी radha naam jap करता है, चौरासी चौरासी मतलब आठ हजार चार सौ।
अच्छा, बहुत सुंदर, बहुत सुंदर। यही चल के हमारे राष्ट्र सेवक बनते हैं जाकर। देखो, संत भी राष्ट्र सेवक है। अगर अगर सच्चाई से कोई साधुता में चलता है ना तो लाखों का कल्याण कर देता है। तो राष्ट्र सेवा बन गई कि नहीं बन गई? हाँ, अगर राष्ट्र सेवा ना हुई, अपना केवल कल्याण हो गया तो हम उसे खास बात नहीं समझते। अपना तो सब पेट भर रहे हैं, चाहे मोक्ष का हो चाहे कल्याण का हो, अपने लिए तो सब। लेकिन अपना पेट भर के जो औरों का पेट भरते हैं, विशेष कमाई उनकी मानी जाती है। ऐसे साधुता में है, अपना कल्याण करके और फिर जगत कल्याण करते हैं। तो धन्य है वो संत जन जिनके द्वारा जगत का मंगल होता है, जगत का कल। तो जैसे बच्चा है, अब हम लोगों में साधुता कैसे आई? बचपन से संत जन आते थे तो माता पिता इनके चरण धो, चरणामृत पियो, अब उनको भोजन परोसा रहे, उनकी जूठन मिल रही, वो सत्संग सुना रहे, नाम कीर्तन करवा रहे, तो संस्कार ऐसे बने कि बचपन से भाग पड़े भगवान के मार्ग में। अगर संस्कार गलत दिए जाते तो गलत संस्कार आ जाते। एक बार एक सुल्ताना डाकू का नाटक देखा था गांव में, नाटक नोटंकी नहीं जैसे होते, तो गांव में किसी को उत्सव होता तो नाटक, तो नाटक आया था सुल्ताना डाकू का, उसका अभिनय किया गया था। तो जब उसको फांसी की सजा अंतिम समय दी गई तो पूछा गया कि तुम्हारी अंतिम इच्छा क्या है? तो उसने कहा मुझे माँ से मिला दिया जाए। तो अधिकारियों ने समझा शायद मातृ प्रेम के कारण, तो माँ को बुलाया गया। जब माँ मिलने आई तो गले लगने के बहाने माँ की नाक काट ली दांत से। तो सबने कहा कि ऐसा क्यों किया? तो बोले मेरी फांसी लगने का कारण मेरी माँ है। एक बार जब मैं स्कूल से पेंसिल चुरा के लाया तो माँ ने कहा बहुत अच्छा बेटा, लिखने के काम में आएगी। बस मैंने समझा कि अच्छा काम है, तब से चोरी करता करता मैं इतना बड़ा डाकू बना और उसका परिणाम हुआ कि आज मैं फांसी की सजा में। अगर पहली पेंसिल में थप्पड़ मार देती और कहती गलत काम है, आज के बाद कभी ना करना, तो मैं सुल्ताना डाकू ना बनता और मुझे आज फांसी ना मिलती। तो धन्य हो माता पिता जो अपने बच्चों को सच्ची शिक्षा देते हैं। अब जैसे ये नाम जप कर रहा है, सत्संग में आया, ये कुछ समझे ना समझे, पर ये संस्कार इसके अंदर जो है, वो अगर गृहस्थ भी रहेगा तो एक बहुत अच्छा गृहस्थ रहेगा।
अगर विरक्त हुआ तो भगवान का भक्त विशेष जगत मंगल करने वाला, मम भक्ति युक्तो भुवनम पुनातु। जैसे एक दीपक से जल जाए और एक करोड़ दीपक जला दे तो पहले वाले दीपक में क्या अंतर पड़ जाएगा? क्या कुछ नहीं। ऐसे ही जो भगवत प्राप्त भक्त है, लाखों को भगवत प्राप्ति करा दे तो उसमें कोई फर्क थोड़ी पड़ जाता, कोई कमी थोड़ी हो जाती। पर पहले अपना दीपक जलना चाहिए, बुझे से दीपक थोड़ी जलता है। तो पहले स्वयं सिद्ध भगवत प्राप्ति, स्वयं भगवदानंद के, तब उसकी वाणी से लाखों को भगवदानंद की प्राप्ति हो जाती है। और ये भजन से होता है, ये निष्कामता से होता है, ये बुरे आचरणों के त्याग से होता है। भेष चाहे जैसा हो, आचरण बुरे हैं तो कुछ लाभ नहीं, और भेष चाहे जैसा हो, आचरण अच्छे हैं तो वो महात्मा है, वो संत है। भले वो पैंट शर्ट में हो सकता है, वो धोती कुर्ता में भी हो सकता है। ऐसे ही पापी किसी भी भेष में हो सकता है। कालनेमी ने भी तो साधु का वेश धारण किया था। तो ऐसे हमारा उद्देश्य ठीक है तो हम महात्मा है, हमारा उद्देश्य ठीक नहीं तो भेष से कोई खास बात नहीं होती है। जी,
किशन जी काशी से।
हरि श्री हरिवंश।
श्री हरिवंश महाराज जी, महाराज जी अब तक गलत रास्ते पे थे, हमें निकलने का तरीका बताएं, आप कैसे निकलें?
अगर आप इतना जान गए हो कि मैं गलत रास्ते में चला गया हूं, तो लौटने का रास्ता तो आपको पता ही है ना। जिस रास्ते से हम गलत रास्ते जा सकते हैं तो सही से गलत में गए हैं ना, तभी तो हम जानते हैं कि ये गलत है। वैसे ही वापस लौटे आओ, कदम वापस करो। अगर हम इधर जा रहे हो गलत रास्ता, तो हम क्या करते हैं, वापस लौटते हैं ना। वापस लौटो, आज के बाद मैं ये नहीं करूंगा, यही वापस लौटना। तो vrindavan में बैठे हो आप, जिसे गलत समझते हो उसे आज के बाद मत करो। अब लो नशानी, अब ना नशे हो। बोल सकते हो कि क्या गलत करते हो?
ड्रिंक करते थे, ड्रिंक, स्मोक, इस तरह की चीजें।
और
मेरे फ्रेंड सर्कल में साथ में क्लब जाना, धरना।
आ नए बच्चों में सब होता है, लेकिन आप विचार करके देखिए कि अब आपके अंदर अगर सत्संग थोड़ा भी पहुंच गया है तो आप विचार कीजिए आपकी हालत क्या है शरीर की। ये रोग का घर है शरीर। अगर आप सावधान नहीं रहेंगे तो अभी तक तो मनोरंजन किया है, अब जो उसका परिणाम आएगा तो केवल भोगना ही भोगना पड़ेगा, और कोई सर्किल मित्र का आपको सहयोग देने वाला नहीं। जब तक जेब में दम है, आप में दम है, तो हाथ मिलाएंगे। जिस दिन चारपाई में लग गए ना, फिर कोई तुमसे मिलने आवे या स्मोक कराने आवे या ड्रिंक कराने आवे तो हमें बताना, तुम्हें तुम्हारी जेब में दम है, शरीर में दम है, इसलिए चार हाथ मिलाते हैं। आज से सुधर जाओ। हाँ, आज से कसम खाओ इस बात की यहाँ vrindavan में कि हम शराब नहीं पिएंगे, हम नशा नहीं करेंगे जो स्मोक आदि कर रहे हैं, ठीक है ना। अच्छे बच्चे हो। और दो तीन किलोमीटर दौड़ लगाना करते हो सुबह? नहीं, आज से नियम लो। अगर दौड़ लगाने में असमर्थ हो तो रफ्तार से चलो। देखो शरीर स्वस्थ रहेगा ना तो धर्म कर पाओगे, भजन कर पाओगे। इसे स्वस्थ शरीर नहीं कहते। आपका शरीर अस्वस्थ है। शरीर में अधिक चर्बी बढ़ जाना, शरीर का अधिक वज़न बढ़ जाना, ये आपके जो मेन अंग हैं उन पर इसका प्रभाव पड़ेगा। लीवर है, किडनी है, हार्ट, इन पर प्रभाव पड़ेगा। अधिक चर्बी है शरीर के लिए ठीक नहीं है, तो आप दौड़ लगाओ। जैसे बाहर दौड़ने को ना मिले तो आजकल वो ट्रेडमिल, उसमें दौड़ो, ठीक है।
ट्रेडमिल।
और नशा मत करना। आप हमारे सामने कसम खाइए तो हाँ, इसका निर्वाह करना, ठीक।
कसम खाते हैं। गुरुजी एक रिक्वेस्ट है मेरी, समझ नहीं आता जब चीजें कोशिश बहुत बार करते हैं कि हमको पता है ये बंदा सही नहीं है मेरे लिए, ये सिर्फ ऑफिशियली हम मिल रहे हैं, पर कोशिश करते हैं दस दिन बाद वापस उसी ट्रैक पे आ जाता है, छूट ही नहीं पाता।
हाँ जी नहीं,
जैसे भजन कीर्तन स्टार्ट करते हैं करते हैं फिर पंद्रह दिन बाद वापस नॉर्मल हो जाता है। तो हम अपने आप को
निराश नहीं रखना। पंद्रह दिन बाद वापस आए ना, फिर सोलहवें दिन वापस चढ़ेंगे ना हम, तो अगली बार बीस दिन हम वापस नहीं आएँगे, फिर अगली बार हम तीस दिन, एक दिन हम स्थित हो जाएँगे। हमको निराश नहीं होना, हताश नहीं होना।
गुरु जी एक्सेप्ट कर लीजिए, हमको
नहीं, हम देखो बच्चा, हम
नहीं रह पा रहे, नहीं समझ में आ रहा हमको।
देखो कमजोर बनोगे तो फिर हम कैसे साथ, आपको हमारा साथ देना होगा, आपको डटना होगा। अगर आप ये कह दे कि अब हमारे सामने मित्र आ जाएगा मैं उसके साथ क्लब चला ही जाऊँगा, हमारे सामने कोई फ्रेंड आ गया तो हम ऐसा कर ही लूँगा, तो अब फिर हम असमर्थ हो जाएँगे। देखो हमारे पास नाटकबाजी, जादू, तमाशा, ड्रामा नहीं है, अध्यात्म का है। सत्य बात यह है कि उपदेश श्री कृष्ण का और स्वीकार अर्जुन का करना। रथ हम हाकेंगे लेकिन बाण तुम्हें चलाना होगा। बात समझे ना? जब हमारी आपकी मित्रता श्री कृष्ण और अर्जुन जैसी हो तो बात होगी। हम वही रथ खड़ा करेंगे जहाँ तुम्हारा कल्याण होगा, लेकिन जहाँ तुम्हारा अकल्याण जिनसे होता है उनको तुम्हें छोड़ना होगा, है ना? उसके लिए तुम्हें हमारे साथ देना होगा। तुम्हें इतना कमजोर नहीं होना कि अब यार कहेगा, दोस्त कहेगा तो फिर महाराज जी आपकी कसम टूट जाएगी, तो फिर हम हार जाएँगे और तुम हार जाओगे। अगर आप ये साथ दोगे कि जो मैं वचन दे दिया प्राण त्याग सकता हूं, कभी नहीं करूँगा, आपसे बढ़कर कोई मित्र नहीं है। सोचो, हाँ एक बात समझो, हमसे बढ़कर तुम्हें दोस्त नहीं मिलेगा।
देते वचन।
इसलिए नहीं मिलेगा कि देखो हम धन से बड़े नहीं हैं, हम तन से बड़े नहीं हैं, हमारे भगवान है, इस बात से हम बड़े हैं कि हम प्रभु के दास हैं, आप भी श्री भगवान के हो, समझ रहे हो? तो हमारी तुम्हारी दोस्ती सहज है, ड्रामे वाली नहीं है। और हम तुम्हारे मंगल के लिए कह रहे हैं, तुमसे कुछ लेने के लिए नहीं, तुम्हें महान बनाने के लिए, जहाँ तुम गिर चुके हो वहाँ से खड़े करने के लिए। तो हमारी बात केवल मान लो, जैसे हम आपसे कह रहे हैं कि आप शराब मत पीना, तो इसके साथ हमारा पावर भी आपके साथ है।
केवल इतना ही नहीं है, आप जो कह रहे हैं कि मैं नहीं पीऊंगा, तो इसके साथ आप देखना पावर भी है, पर आपको कदम लड़खड़ाने नहीं है। अगर लड़खड़ा दिया तो बात नहीं हो, अगर नहीं तो लाखों लोग आप ही नहीं हो, लाखों लोग ऐसे जो मिलते हमसे बात के हैं और पहले सुधर चुके हैं। आप तो आज कसम खा रहे हो, यहाँ सैकड़ों हजारों लोग ऐसे आ चुके हैं जो ये कह चुके हैं कि मुझे छह महीना हो गए सब छोड़े, मुझे साल भर हो गया छोड़े, और तब वो हमसे मिले। इसका मतलब क्या हुआ? केवल यूट्यूब से सुनकर के मात्र वो अपने जीवन को संभाल लिए। क्यों? क्योंकि उन्होंने हमारा साथ दिया, हमारी बात मान ली, इसलिए। तो हमारी बात न मानोगे तो बच्चा देखो, कई बार कहा है कि जैसे वो भागवत के पोस्टर लगे होते ना, तो उसमें दिखाई देता ना ऐसे संत बनाओ, ऐसे तेज निकलता नहीं दिखाई देता। लोगों को ऐसा कुछ भ्रम है कि साधु महात्मा कुछ ऐसा जादू तमाशा, कुछ नहीं है। हम जो कह रहे हैं वो मान लो, ये चमत्कार हो जाएगा। आजकल क्या है, संसार नाटक बहुत पसंद करता है, और हम तुम्हें फिर ही बता रहे हैं राधा राधा जपो, और ये सब तो लगता है कि यार मतलब है नहीं। अभी लाल कलावा अलावा कपड़ा वपड़ा नीला लाल फाड़ करके कई गांठ लगा के ना, ये देखो तुम ये ले, उसमें कुछ नहीं, लेकिन तुम सफलता का प्रतीक मानोगे कि मान, यही संसार का स्वरूप है। सच्चाई कह रहे हैं, न कोई राख न कोई दुनिया का नाटक, तो कम समझ में आएगा। और इससे अगर मान गए तुम तो माया पर विजय प्राप्त कर लोगे। आज संसार ड्रामे को पसंद करता है बच्चा, नाटक को पसंद करता, ऐसा नहीं बच्चा, तुम करो पाप और कोई तुम्हें संभाल दे, ऐसा नहीं बच्चा। अवश्य में भोक्तव्यम कृतम कर्म शुभाशुभम। साधु के संग से तुम्हारे कर्म उज्जवल होने चाहिए, साधु के संग से तुम्हारे विचार उज्जवल होने चाहिए, साधु के संग से तुम में अध्यात्म शक्ति आनी चाहिए। ये साधु का संग होता है। साधु का संग ये जंत्र मंत्र वाला थोड़ी होता है, ये भस्म राखी वाला नहीं होता, वो तुमको साधु बना देगा। करे सद्यते साधु समाना, भगवान और भगवान के भक्त अपने समान बना देते हैं। तो अच्छे बन जाओ, गलत आचरण खुद त्यागो, तुम में सब हिम्मत है, तुम सब कुछ कर सकते हो, अपने को भूल चुके हो इसलिए ऐसी हालत हो चुकी है। जो तुम में सामर्थ्य है वही यहां सामर्थ्य है, वही बड़े बड़े महापुरुषों में सामर्थ्य है। तुमने अपनी सामर्थ्य खो दी, भूल करके माया में खो दी, उसे जागृत करो। राधा राधा कृष्ण कृष्ण ram ram हरि हरि, इसी से अभी जागृत हो जाएगी। अंदर की जलन को शांत करने के लिए भगवान ने युक्तियां दी, वही अनुभव, वही युक्तियां, वह वही भजन का वही आपको दे रहे हैं। तो सत्य वस्तु को स्वीकार करने से आप स्वयं महान हो जाएंगे, किसी के सहयोग की जरूरत नहीं पड़े। आप खुद इतने मजबूत बन जाओ कि दूसरों को संभाल सको, तुम्हें किसी के आगे रोना ना पड़े। समझ रहे हो ना? ऐसे मजबूत तुम भगवान के अंश हो। ये देह तो कल नहीं थी और कल नहीं रहेगी, ये आज है, वर्तमान में है। अव्यक्तादीन भूतानि व्यक्त मध्यानि भारत, अव्यक्त निधनान्य तत्र का परिदेवना। ये सब शरीर पहले नहीं थे, ये बाद में भी नहीं रहेंगे। वो अव्यक्त आप भी है, वो पहले भी था और वो आगे भी रहेगा, वही तू है, कोई और नहीं है, परमात्मा तत्व है। तू जाग, अपने स्वरूप में जाग। ये विषय, ये नाना प्रकार की गंदी बातें तुझे गिरा चुके हैं, तू उठ खड़ा हो और रौंद दे इनको। रौंदने की सामर्थ्य तेरे में है। कुसंग के कारण तू इतना कमजोर हो चुका है। बात समझ लीजिए, हमारी दशा बहुत बिगड़ चुकी है कुसंग से। अब सत्संग भगवान ने दिया, आप पर कृपा न होती तो सत्संग न मिलता। अब सुधार कर लो, राधा radha naam jap करो। और देखो हम जो कह रहे हैं, ये भजन की तरह हमारी बात मानना, दो तीन किलोमीटर ट्रेडमिल में या ऐसे दौड़ो और कभी भी ऐसे पदार्थ मत खाओ जो तुम्हारी बुद्धि को, तुम्हारे स्वास्थ्य को खराब करे। अभी ज्यादा अवस्था तो आपकी होगी नहीं, कितनी अवस्था है?
बत्तीस।
हाँ, तो अभी जवान हो और देखो बहुत ज्यादा शरीर को इस तरह से फैलाना अच्छा नहीं। अल्पाहार करो, पवित्र आहार करो, सात्विक आहार करो और थोड़ा व्यायाम करो। करते हो व्यायाम कुछ? तो जो करना चाहिए वो तो कर नहीं रहे, जो नहीं करना चाहिए वो कर रहे हो।
ट्रेनर आता है उसके साथ ब्रेड मक्खन खाने चले जाते हैं।
हाँ नहीं, अब मक्खन मत खाना, नहीं तो गड़बड़ हो जाएगा। <laughs> अब ले, अब तो हाँ, राधा राधा जपो और मूंग की दाल और सूखी रोटी खाना सीखो। <laughs> तो अब अभी सब ठीक हो जाएगा धीरे धीरे। ठीक है, मांस तो नहीं, अच्छे बच्चे हो जी।